वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देवो सर्वकार्येषु सर्वदा। ओम गं गणपतये नमः। राधे राधे। आइए सुनते हैं माघ मास संकष्टी चतुर्थी व्रत कथा। चतुर्थी तिथि हर माह दो बार आती है, एक शुक्ल पक्ष में, दूसरा कृष्ण पक्ष में। शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को विनायकी चतुर्थी कहते हैं, वहीं कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को संकष्टी चतुर्थी के नाम से जाना जाता है। लेकिन माघ मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी का विशेष महत्व है। इसे संकष्टी चतुर्थी के नाम से जाना जाता है। इस संकष्टी चतुर्थी को अन्य कई नामों से भी जाना जाता है, जैसे सकट चौथ, संकटा चौथ, संकष्टी चतुर्थी, तिलकुट चतुर्थी और तिलकुट चौथ। संकष्टी चतुर्थी का मतलब है संकट हरि, यानी संकटों का हरण करने वाली चतुर्थी। इस व्रत के करने से भगवान गणेश बहुत प्रसन्न होते हैं। महिलाएं अपनी संतान की मंगल कामना और लंबी उम्र के लिए इस दिन निर्जला व्रत रखती हैं। भगवान गणेश की प्रथम पूज्य देवता के रूप में आराधना की जाती है, इसलिए कोई भी शुभ कार्य करने से पहले भगवान गणेश की आराधना की जाती है। इस चतुर्थी में श्री गणेश की उपवास के साथ कथा भी सुनाई जाती है। सकट चौथ के दिन महिलाएं सुबह स्नान आदि करने के बाद उपवास रखने का संकल्प लेती हैं और चंद्र दर्शन के बाद ही उपवास तोड़ती हैं। कई स्थानों पर महिलाएं इस दिन कुछ नहीं खाती। वह कुछ स्थानों पर महिलाएं उपवास तोड़ने के बाद खिचड़ी, मूंगफली और फलाहार करती हैं। इस दिन शकरकंद खाने का सबसे ज्यादा महत्व होता है। सकट चौथ पूजन विधि। सुबह स्नान के बाद साफ कपड़े पहनकर गणेश जी की प्रतिमा को ईशान कोण में एक चौकी पर स्थापित कर दें। ध्यान रहे, चौकी पर लाल या फिर पीला कपड़ा अवश्य बिछा दें। फिर गणेश जी की प्रतिमा पर गंगा जल छिड़क कर उनकी पूजा शुरू करें। इसके बाद रोली, अक्षत, दुर्वा और फूल चढ़ाएं। फिर पान, सुपारी और लड्डू का भोग लगाएं। इसके बाद देसी घी और धूप आदि से उनकी पूजा करें और आरती उतारें। इसे ओम गणेशाय नमः मंत्र का जाप करते हुए भगवान को अर्पित करें। सकट चतुर्थी के दिन कुछ घरों में तिल और गुड़ का बकरा बनाकर उसकी बलि दी जाती है। इस दिन महिलाएं समूह में एकत्र होकर भगवान गणेश की कथा सुनती हैं। आइए सुनते हैं सकट चौथ की कथा। पौराणिक कथा के अनुसार भगवान गणेश आज के दिन अपने जीवन के सबसे बड़े संकट से निकल कर आए थे, इसलिए इसे सकट चौथ कहा जाता है। एक बार माँ पार्वती स्नान के लिए गई हुई थी तो उन्होंने दरबार में गणेश को पहरा देने के लिए खड़ा कर दिया। माता पार्वती ने किसी को भी अंदर नहीं आने देने के लिए कहा। तभी भगवान शिव माता पार्वती से मिलने के लिए आ गए। भगवान शिव जब अंदर आने लगे तो भगवान गणेश ने उनको जाने से मना कर दिया। इससे भगवान शिव क्रोधित हो गए और उन्होंने अपने त्रिशूल से गणेश जी का सिर धड़ से अलग कर दिया। जब पार्वती बाहर निकलकर अपने पुत्र का यह हाल देखी तो बहुत जोर से विलाप करने लगी और अपने पुत्र को जीवित करने का हठ करने लगी। तब माता पार्वती ने शिव से बहुत अनुरोध किया तो भगवान शिव गणेश को हाथी का सिर लगाकर दूसरा जीवन दान दिए और तब से भगवान गणेश गजानन के नाम से जाने जाने लगे। तभी से यह तिथि गणपति पूजन की तिथि बन गई। इस दिन भगवान गणेश की पूजा करने से सबकी मनोकामना पूरी होती है। पूजा के बाद शाम को चंद्रमा को अर्घ देकर ही व्रत तोड़ा जाता है। चंद्रमा को शहद, रोली, चंदन और मिश्रित दूध से अर्घ दें। कुछ स्थानों पर व्रत तोड़ने के बाद महिलाएं सबसे पहले शकरकंद का प्रयोग करती हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।